Hello my dear friends, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने इस यूट्यूब चैनल Free Maths Class में। फ्रेंड्स, हमने पिछले लेक्चर में क्लास फिफ्थ का पार्ट टू का nine chapter that is decimal fraction, ये चैप्टर अच्छे से फिनिश कर दिया है। अगर आपने मेरा पिछला लेक्चर नहीं देखा है तो जल्दी से जाकर उसे देख लीजिए, उसकी लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी है। फ्रेंड्स, पिछले लेक्चर में हमने nine chapter that is decimal fraction का last problem set that is problem set number 42 solve करके दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स, आज के इस लेक्चर में हम हमारा next topic that is ten chapter start करने वाले हैं। इसका नेम है Measuring Time. तो यहाँ पर हम रिवीजन स्टार्ट करने वाले हैं एंड रिवीजन में क्या है, Problem Set number 43। Friends, हमने थर्ड एंड फोर्थ में क्लॉक्स के बारे में सीखा है, तो वही कंसेप्ट हमें आज के लेक्चर में सीखना है। Okay friends, problem set number 43 में हम सभी क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे। ओके, तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज का Problem Set number 43। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 क्या है, write the time shown in each clock in the box given below it. यहाँ पर कुछ क्लॉक्स दिए हैं एंड इनमें जो टाइम है वो हमें यहाँ पर राइट करना है। अब ये बताने से पहले मैं आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन पार्ट क्लियर कर देती हूँ। इस टाइप का कुछ क्लॉक होता है, कुछ सर्कल शेप में, कुछ, अ, ओवल शेप में, कुछ स्क्वायर, कुछ ट्रायंगल्स, कुछ रेक्टेंगल्स, इन शेप में हमारे क्लॉक्स होते हैं। ओके, घर पर आप क्लॉक देखते हो ना, तो फ्रेंड्स यहाँ पर होता है 12, यहाँ पर 3, यहाँ पर 6 एंड यहाँ पर 9 होता है। इनके बीच में यहाँ पर 1, 2, then 3 and 6 के बीच में 4 एंड 5, 6 एंड 9 के बीच में 7 एंड 8 एंड 9 एंड 12 के बीच में 10 एंड 11 होते हैं। ओके, अब यहाँ पर क्या आता है, ये छोटे-छोटे मिनट्स, इनके बीच में 4 लाइंस ड्रॉ कर देनी है। ओके, अब यहाँ पर हम एक छोटा सा एरो ड्रॉ कर लेते हैं, देन इससे थोड़ा सा बड़ा एंड सबसे बड़ा एक एरो ड्रॉ करते हैं। ओके, क्लॉक को हमेशा 3 एरोज होते हैं। यहाँ पर ये जो एरो है सबसे छोटा, इसको हम क्या बोलते हैं, आवर हैंड। इसको हम क्या बोलेंगे, आवर हैंड बोलेंगे। देन इससे थोड़ा सा बड़ा जो है उसे बोलेंगे हम मिनट हैंड। ओके, एंड ये लास्ट वाला जो सबसे बड़ा है इसको हम क्या बोलते हैं, सेकेंड्स हैंड।
तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है आपको ये कंसेप्ट ऑलरेडी क्लियर होंगे, अगर नहीं है तो आप यहाँ पर अच्छे से देख सकते हो। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अभी कितने बजे हैं, एक बजे हैं। ओके, यहाँ पर ट्वेल्व पर है मिनट हैंड एंड यहाँ पर आवर हैंड है। तो आवर हैंड जहाँ पर आता है वही का टाइम आपको आंसर में राइट करना होता है। एंड मिनट हैंड अगर वन पर आए तो इनके बीच में कितने मिनट्स हो जाते हैं, फाइव मिनट्स। देन अगर टू पर आए तो टेन मिनट्स, थ्री पर आए तो फिफ्टीन। ओके, फाइव फाइव से आपको इंक्रीज कर देना है। तो फ्रेंड्स फिफ्टीन के बाद आते हैं ट्वेंटी मिनट्स। ओके, फाइव का टेबल आपको पता होगा ना, फाइव टेन फिफ्टीन ट्वेंटी, वैसे ही आपको यहाँ पर राइट करना है। फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी। यहाँ पर आप देख सकते हो फाइव वन ज़ा फाइव, देन फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, देन फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, फाइव एट ज़ा फोर्टी, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, फाइव टेन ज़ा फिफ्टी एंड फाइव इलेवन ज़ा मीन्स फिफ्टी फाइव। एंड लास्टली here five twelve ज़ा कितने होते हैं, सिक्सटी होते हैं। दैट इज सिक्सटी मिनट्स यहाँ पर कंप्लीट होते हैं। सिक्सटी मिनट्स अगर कंप्लीट हो जाए तो वह पूरा क्या होता है, वन आवर होता है। Sixty minute equal to one hour, only hour write करेंगे H O U R. Sixty minutes is equal to one hour and sixty seconds का क्या होता है, एक मिनट होता है। ये तो आपको पता होगा। अगर आप सिक्सटी सेकेंड्स कंप्लीट कर लेते हो, दैट इज ये सेकेंड हैंड अगर इस ट्वेल्व से लेकर फिर से इस ट्वेल्व पर आता है तो एक मिनट पूरा हो जाता है। एंड अगर मिनट ट्वेल्व से लेकर इस ट्वेल्व तक आ जाए तो एक आवर हो जाता है। ओके, सिक्सटी मिनट्स मीन्स क्या होता है, एक आवर होता है। तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है आपको ये एक्सप्लेनेशन अच्छे से समझ में आया होगा। अब इसी बेस पर हम ये क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो हमें क्लॉक दिए हैं, आपके टेक्स्ट बुक में जैसे क्लॉक दिए हैं वैसे ही मैंने यहाँ पर ड्रॉ किए हैं। फ्रेंड्स आपके टेक्स्ट बुक में यहाँ पर सेकेंड हैंड नहीं दिया है, सिर्फ ये छोटा वाला हैंड है, ये है हवर हैंड है ना, एंड ये जो हैंड है वो है मिनट हैंड, सभी क्लॉक्स में वही है। अब यहाँ पर आवर हैंड कहाँ पर आए हैं, टू पर आए हैं, एंड मिनट हैंड कहाँ पर है, फाइव पर है। सो फ्रेंड्स अगर मिनट हैंड फाइव पर आता है तो यहाँ पर मिनट्स कितने होंगे, ट्वेंटी फाइव, because five five कितने होते हैं, ट्वेंटी फाइव। फ्रेंड्स आपको सिर्फ क्या करना है, जिस नंबर पर मिनट हैंड होता है उससे फाइव को मल्टीप्लाई कर देना है, तो उतने मिनट्स हो जाते हैं। ओके, अगर वन पर मिनट हैंड आ जाए तो फाइव वन ज़ा फाइव मिनट्स हो जाएंगे। देन अगर टेन पर मिनट हैंड आ जाए तो फाइव टेन ज़ा फिफ्टी मिनट्स हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर टू पर है आवर हैंड एंड फाइव पर है मिनट हैंड। सो यहाँ पर हम क्या राइट करेंगे, twenty five minutes past two, that is two के बाद ट्वेंटी फाइव मिनट्स यहाँ पर हो गए हैं। ओके, अगर टू बजेंगे तो कैसा होगा क्लॉक, यहाँ पर हम शॉर्टली राइट करते हैं, यहाँ पर कंसिडर करते हैं ये टू है एंड ये ट्वेल्व है। तो फ्रेंड्स करेक्टली टू पर आने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आवर हैंड यहाँ पर ड्रॉ करना पड़ेगा and minute hand correct twelve पर। तो यहाँ पर दो बज गए, बट ये दो बजने के बाद यहाँ पर फाइव पर मिनट हैंड आया है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, twenty five minutes past two, means two के बाद ट्वेंटी फाइव मिनट्स हो गए हैं। पास्ट का मीनिंग क्या होता है, उसके बाद। तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है आपको ये फर्स्ट क्लॉक अच्छे से समझ में आया होगा। अब सेकंड क्लॉक देखते हैं। ओके, अब यहाँ पर आप देख सकते हो एट पर आया है आवर हैंड एंड यहाँ पर टेन पर क्या है, मिनट हैंड है। तो यहाँ पर कितने मिनट्स हो जाएंगे, five ten are fifty minutes. मैंने आपको बताया है जिस नंबर पर मिनट हैंड आ जाए उसको फाइव से मल्टीप्लाई कर देना है, तो उतने मिनट्स हो जाएंगे। फ्रेंड्स यहाँ पर एट पूरे बजे नहीं है। एट बजने के लिए आपको कहाँ पर लाना पड़ेगा, ये मिनट हैंड ट्वेल्व पर लाना पड़ेगा, बट ये ट्वेल्व के पीछे है। तो यहाँ पर क्या राइट करेंगे हम, fifty minutes past seven write कर देंगे। ओके, अब यहाँ पर एट बजे नहीं है, मीन्स एट के पीछे कौन सा नंबर है, सेवन है। सो फिफ्टी मिनट्स पास्ट सेवन ये हो जाएगा हमारा आंसर। ओके, एट बजने के लिए यहाँ पर टेन मिनट्स कम पड़ गए हैं। अगर ये करेक्टली ट्वेल्व पर आ जाता तो यहाँ पर एट बजे हुए होते। ओके, बट यहाँ पर टेन मिनट्स बचे हैं तो यहाँ पर हम राइट करेंगे फिफ्टी मिनट्स पास्ट ये सेवन राइट कर देंगे पिछला नंबर। फ्रेंड्स अब देखते हैं नेक्स्ट क्लॉक। अब यहाँ पर क्या दिया है, यहाँ पर हवर हैंड कहाँ पर है, एट पर है एंड मिनट हैंड कहाँ पर है, इस वन पर। So one multiply by five means कितने होते हैं, फाइव होते हैं। सो एट बजने के बाद फाइव मिनट्स यहाँ पर हो चुके हैं। तो यहाँ पर क्या राइट करेंगे हम, फाइव मिनट्स पास्ट एट, है ना। एट बजने के बाद फाइव मिनट्स हो चुके हैं तो five minutes past eight write कर देंगे। So this is our required answer. अब देखते हैं लास्ट क्लॉक, ये हमारा फोर्थ एंड लास्ट क्लॉक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो आवर हैंड कहाँ पर आया है, फोर एंड फाइव के बीच में आया है, है ना। एंड मिनट हैंड कहाँ पर है, इस एट पर है। सो मिनट्स कितने हो जाएंगे, फाइव मल्टीप्लाई बाय एट में फोर्टी मिनट्स हो जाएंगे। ओके, तो फ्रेंड्स यहाँ पर फोर के बाद कितने मिनट्स हुए हैं, फोर्टी मिनट्स हो गए हैं। So forty minutes पास्ट फोर हो जाएगा इसका आंसर। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पर फाइव बजने के लिए ट्वेंटी मिनट्स बचे हुए हैं। अगर आपको इसे काउंट करना है तो आपको कहाँ से स्टार्ट करना पड़ेगा? इस एट से। एट एंड नाइन के बीच में five minutes, then nine and ten के बीच में five minutes, ten and eleven के बीच में five minutes and eleven and twelve के बीच में फाइव मिनट्स। सो ये टोटल क्या हो जाएगा? ट्वेंटी मिनट्स हो जाएगा। दैट इज फाइव बजने के लिए यहाँ पर ट्वेंटी मिनट्स अभी बाकी हैं। तो फाइव से पहले कौन सा नंबर है? फोर आया है। सो फोर्टी मिनट्स किसके हो गए हैं? फोर के फोर्टी मिनट्स हो गए। सो आंसर राइट करेंगे forty minutes past four. This is our required answer. तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व कर लिया है। अब देखते हैं question number two. Here friends, our question number two is draw the hands of the clock to show the time given in the box. अब यहाँ पर ये बॉक्स में क्या दिया है? इनका टाइम दिया हुआ है एंड हमें क्या ड्रॉ करना है? इनके हैंड्स ड्रॉ करने हैं। सिर्फ मिनट एंड आवर हैंड हम ड्रॉ करेंगे। अब फर्स्ट क्लॉक देखते हैं। फर्स्ट क्लॉक के नीचे क्या है? फोर थर्टी है। ओके, फोर थर्टी मीन्स फोर बजने के बाद थर्टी मिनट्स हो चुके हैं। तो फोर पर क्या आएगा? हमारा आवर हैंड आ जाएगा। ओके, जो मेनली होता है उस पर आवर हैंड ही आ जाता है। सो यहाँ पर छोटा वाला हैंड हम ड्रॉ कर देंगे। तो ये हो गया फोर एंड फोर के बाद थर्टी मिनट्स हो चुके हैं, फोर थर्टी हुए हैं। सो थर्टी मिनट्स के लिए हम कहाँ पर जाएंगे? यहाँ पर फाइव मिनट्स, फाइव वन ज़ा फाइव, हियर फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव एंड यहाँ पर है फाइव सिक्स ज़ा थर्टी मिनट्स। सो यहाँ पर हम एक बिग हैंड ड्रॉ कर देंगे। सो ये हो जाएगा हमारा फोर थर्टी का क्लॉक। देन नेक्स्ट क्लॉक देखते हैं। यहाँ पर नीचे क्या दिया है? क्वार्टर पास्ट नाइन। अब क्वार्टर क्या होता है? Quarter means one fourth. Okay, आप यहाँ पर कंसिडर कर सकते हो ट्वेल्व एंड नाइन के बीच में जो पूरा हिस्सा है वो है one fourth, that is quarter. Then twelve and three के बीच में है क्वार्टर, देन थ्री एंड सिक्स के बीच में भी है quarter and lastly six and nine के बीच में भी है क्वार्टर। ओके, एंड अगर आपको मिनट्स में क्वार्टर राइट करना है तो फिफ्टीन मिनट्स जो होते हैं वो हमेशा क्वार्टर होते हैं, fifteen minutes and forty five minutes. Okay, अब क्वार्टर पास्ट नाइन है। अब हमें मेन पॉइंट ये ध्यान में रखना है, जो नंबर हमें दिया होता है वो हमेशा आवर हैंड का होता है। यहाँ पर क्या है? क्वार्टर पास्ट नाइन है, तो आवर हैंड कहाँ पर आएगा? नाइन पर आएगा। ओके, सो यहाँ पर छोटा सा एक हैंड हम ड्रॉ कर देते हैं। अब यहाँ पर क्वार्टर पास्ट नाइन है, पास्ट है ना, तो पास्ट मीन्स बाद में। सो क्वार्टर मीन्स क्या होता है? फिफ्टीन और फोर्टी फाइव मिनट्स पर वो आता है। तो फ्रेंड्स क्वार्टर पास्ट नाइन है, दैट इज नाइन के बाद फिफ्टीन मिनट्स हो चुके हैं। ओके, तो यहाँ पर हम थ्री पर ये बिग वाला मिनट हैंड ड्रॉ कर देंगे। यहाँ पर फिफ्टीन मिनट्स आता है ना, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन होते हैं। फ्रेंड्स हमने यहाँ पर दोनों हैंड्स ड्रॉ कर दिए हैं। यहाँ पर हमने सेकेंड एग्जाम्पल भी सॉल्व कर लिया है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ। अब फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट बॉक्स में क्या राइट किया है, क्वार्टर टू फाइव। अब फाइव बचने के लिए क्वार्टर बचे हैं, दैट इज फिफ्टीन मिनट्स बचे हैं। ओके फ्रेंड्स, हम यहाँ पर फोर्टी फाइव मिनट्स कंसिडर नहीं करेंगे। मैंने सिर्फ आपको क्या बताया है, ये क्वार्टर का जो मिनट हैंड होता है वो फिफ्टीन मिनट्स या फिर फोर्टी फाइव मिनट्स पर आता है। That is friends nine and three, इन दोनों नंबर्स पर उसका मिनट हैंड हमेशा आता है। किसका, क्वार्टर का। सो यहाँ पर फ्रेंड्स क्या है, क्वार्टर टू फाइव है। मेनली आप ये ध्यान में रखिए, फाइव यहाँ पर दिया है, सो फाइव हमारा क्या हो जाएगा, फाइव पर क्या हो जाएगा हमारा आवर हैंड हो जाएगा, दैट इज छोटा वाला हैंड। ओके, यहाँ पर आएगा हमारा आवर हैंड। अब यहाँ पर क्या है, क्वार्टर टू फाइव है, दैट इज फाइव बजने के लिए फिफ्टीन मिनट्स कम है। सो यहाँ पर ये मिनट हैंड ड्रॉ कर देंगे। ओके, मिनट हैंड हमेशा आपको आवर हैंड से बिग ड्रॉ करना है एंड सेकेंड्स हैंड सबसे बिग। सो ये हो गया हमारा रिक्वायर्ड आंसर। यहाँ पर क्या था, पास था, quarter past nine, that is nine के बाद फिफ्टीन मिनट्स हो चुके हैं। ओके, यहाँ पर पास दिया है तो फिफ्टीन मिनट्स हो चुके हैं एंड अगर टू दिया है तो फिफ्टीन मिनट्स बचे हुए हैं। अब लास्ट एग्जाम्पल देखते हैं। Last example is twenty minutes past eleven. अब यहाँ पर मेनली क्या है, ट्वेंटी मिनट्स, यहाँ पर मिनट्स का दिया हुआ है ऑलरेडी, पास्ट इलेवन, सो इलेवन क्या हो जाएगा हमारा आवर हैंड हो जाएगा, इलेवन पर आएगा हमारा आवर हैंड। देन यहाँ पर क्या है, twenty minutes past eleven, that is eleven के बाद ट्वेंटी मिनट्स हो चुके हैं। सो यहाँ पर आएगा फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, यहाँ पर आएगा हमारा ट्वेंटी मिनट्स का मिनट हैंड। सो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने एक बिग हैंड ड्रॉ कर लिया है। सो ये हो गया हमारा रिक्वायर्ड आंसर। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू भी सॉल्व कर लिया है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। Friends our next question that is question number three is if a bus that leaves Nashik at five o'clock in the morning reaches Pune that same day at ten thirty in the morning, how long does the journey take? एक बस ने स्टार्ट किया नासिक से कितने बजे? Five o'clock in the morning. Then वो बस पुणे को कितने बजे पहुंची? Ten thirty in the morning. उसी दिन में वो बस पुणे तक पहुंच गई। एंड वो बस वहाँ पर कब पहुंची? Ten thirty. ओके, टेन थर्टी यहाँ पर टाइमिंग दिया हुआ है। एंड नासिक से वो किस टाइम में निकली थी? Five o'clock, that is five बजे। ओके, ये दोनों क्या है? ए एम के टाइम से। ए एम मीन्स क्या होता है? सुबह का टाइम होता है। एंड पी एम मीन्स क्या होता है? रात का टाइम। ओके, मैं सिंपली आपको क्लॉक से ही बता देती हूँ। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर बिग क्लॉक ड्रॉ करती हूँ। यहाँ पर twelve, three, six and here nine, then here one, two, here four, five, यहाँ पर सेवन एंड एट, यहाँ पर टेन एंड इलेवन। ओके, अब फ्रेंड्स रात में जो टाइम शुरू होता है ट्वेल्व से लेकर सुबह के ट्वेल्व तक, दैट इज हम कंसिडर करते हैं नाइट के ट्वेल्व टू मॉर्निंग के ट्वेल्व तक। तो नाइट के ट्वेल्व एंड मॉर्निंग के ट्वेल्व तक क्या होता है? हमेशा ए एम होता है। एंड मॉर्निंग के ट्वेल्व से लेकर नाइट के ट्वेल्व तक क्या होता है? हमेशा पी एम होता है। ओके, दैट इज दोपहर का टाइम होता है। एंड नाइट के ट्वेल्व से लेकर मॉर्निंग के ट्वेल्व तक क्या होता है? सुबह का टाइम, दैट इज ए एम का टाइम होता है। सो ये दो कॉन्सेप्ट भी आपको अच्छे से ध्यान में रखने हैं, आगे आपको इनकी ज़रूरत पड़ सकती है, तो इसे भी आप ज़रूर राइट करना। ओके, तो फ्रेंड्स फिर से आते हैं हमारे एग्जाम्पल पर। एक बस नासिक से निकली कितने बजे? सुबह पाँच बजे, एंड वो पुणे पहुंच गई कब? Ten thirty in the morning, that is दस बजकर तीस मिनट में वो पुणे तक पहुंच गई। तो हमें यहाँ पर क्या कैलकुलेट करना है? How long does the journey take, that is ये जो पूरा बस का जर्नी था उसका टाइम हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना है। सो सिंपली क्या करेंगे, वो जब पहुंची उसका टाइम राइट कर लेंगे as it is, that is ten thirty में वो पहुंच गई थी, है ना। कहाँ पहुंची थी? पुणे को। एंड फाइव ए एम से वो निकली थी, कहाँ से? नासिक से। तो ये जो टाइमिंग है पुणे का, इससे ये नासिक का टाइम सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमें उसका पूरा जो जर्नी है वो मिल जाएगा। सो यहाँ पर सब्ट्रैक्शन करते हैं। Here zero minus zero means zero, here friends three minus zero means three. ये जो डॉट्स हैं वो टाइमिंग के डॉट्स हैं। Then ten minus five means five होते हैं। सो उसका जो जर्नी था वो था five hours and thirty minutes का। सो फ्रेंड्स आंसर में हम राइट करेंगे the journey takes The journey of the bus was 5:30। Okay, यहाँ पर आप टाइम भी राइट कर सकते हो। The time of the journey of the bus was 5:30। Okay, तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन भी अच्छे से समझ में आया होगा। अब रिमेनिंग टू क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 4 क्या है? A play that was to start at 9:15 at night was delayed by half an hour because of a power outage. What time did the play start? एक नाटिका रात को नौ बजकर पंद्रह मिनट पर होने वाली थी, बट उसे थोड़ा सा आगे बढ़ा दिया। ओके, उस नाटिका का टाइम आगे बढ़ा दिया because of a power outage, that is power supply का कुछ प्रॉब्लम होने के कारण उसका टाइम थोड़ा सा आगे कर दिया गया। तो हमें यहाँ पर क्या पूछा है, वो नाटिका कब शुरू हुई? अब वो कब शुरू होने वाली थी? 9:15 को, रात को, and was delayed by half an hour. Half an hour means क्या होता है? हाफ आवर मीन्स 30 मिनट्स होते हैं। ओके, तो फ्रेंड्स 30 मिनट्स के बाद वो प्ले स्टार्ट हुआ था। जो ओरिजिनल टाइमिंग था वो कितना था? 9:15। सो यहाँ पर राइट करेंगे 9:15 एंड इसमें क्या ऐड कर देंगे? 30 मिनट्स ऐड कर देंगे। ओके, मिनट्स के नीचे मिनट्स राइट करेंगे, हवर्स के नीचे हवर्स। ये क्या है? हवर्स है एंड ये है मिनट्स। सो हियर ऐड कर देते हैं। 5 प्लस 0 मीन्स 5, 1 प्लस 3 मीन्स 4, ये dots as it is and ये 9 भी as it is. So answer में हम राइट करेंगे the play was start at 9:45, यहाँ पर पीएम राइट कर देते हैं। रात में क्या होता है? पीएम होता है एंड सुबह एएम होता है। तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन नंबर 4 भी समझ में आया होगा। अब लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, that is question number 5। Friends our question number 5 is if a train leaves Mumbai at 10:15 at night and reaches Nagpur at 1:40 the next afternoon, how long does the journey take? अब यहाँ पर क्या दिया है, एक ट्रेन ने मुंबई से लेकर नागपुर तक का सफ़र किया। मुंबई से वो कब निकली थी? 10:15 एट नाइट, रात को दस बजकर पंद्रह मिनट पर। अब ये मुझे आपको घड़ी से ही सिखाना पड़ेगा।
अब वो कब निकली थी? टेन फिफ्टीन एट नाइट। सो यहाँ पर टेन एंड ये है फिफ्टीन, टेन बजकर फिफ्टीन मिनट्स। एंड वो कब पहुंची नागपुर को? One forty the next afternoon. One forty का टाइमिंग यहाँ पर राइट कर देंगे। वन पर आएगा हमारा आवर हैंड एंड यहाँ पर एट पर आएगा हमारा minute hand. Okay, eight multiply by five means forty होते हैं। यहाँ पर आएगा हमारा मिनट हैंड। ओके, तो फ्रेंड्स ये टाइमिंग कौन सा है? नाइट का टाइम है। एंड ये टाइम कौन सा है? आफ्टरनून का। ओके, ये कौन सा टाइम है? मुंबई में जब ट्रेन थी उसका टाइम। एंड ये कौन सा टाइम है? जब वो नागपुर पहुंची उसका टाइम। तो फ्रेंड्स ट्रेन कब निकली थी? Ten fifteen at night. And वो नेक्स्ट आफ्टरनून को वन फोर्टी इस टाइम पर नागपुर में पहुंच गई। तो फ्रेंड्स यहाँ पर टेन कौन सा टाइम था? नाइट का टाइम। सो नाइट के टाइम से लेकर डे के टाइम तक यहाँ पर कितने आवर्स हो जाएंगे? पूरे ट्वेल्व आवर्स हो जाएंगे। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पर ये रात का टाइमिंग है टेन फिफ्टीन का। सो, सुबह के टाइमिंग के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? पूरा उससे घूमना पड़ेगा। ओके, तो पूरा घूमने के बाद यहाँ पर टेन फिफ्टीन फिर से आएगा, है ना। एंड टेन फिफ्टीन के बाद यहाँ पर और कुछ आवर्स हो चुके हैं, आवर्स एंड मिनट्स हो चुके हैं, है ना। सो पूरा जो इसका आवर्स है वो कितना हो जाएगा? ट्वेल्व आवर्स हो जाएगा। एंड ट्वेल्व आवर्स के बाद भी यहाँ पर कुछ आवर्स हुए हैं, है ना फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, ये जो ट्वेल्व आवर्स है इनको राइट करेंगे। फ्रेंड्स यहाँ पर हम थोड़ा सा डिटेल में राइट कर देते हैं। ओके, यहाँ पर हम राइट करते हैं time from ten fifteen of night to ten fifteen of day. Okay, रात में हमने शुरू किया था, रात में वो ट्रेन निकली थी मुंबई से। सो रात से लेकर सुबह का time, that is friends night के टेन फिफ्टीन टू सुबह के टेन फिफ्टीन का जो टाइमिंग है वो है ट्वेल्व आवर्स का। ओके, ये पूरा क्या हो जाएगा? ट्वेल्व आवर्स हो जाएगा। देन इसके बाद क्या होगा? टाइम फ्रॉम, अब क्या करेंगे, ten fifteen of day to one fifteen of day, इसका टाइम हम कैलकुलेट करते हैं। Okay, ten fifteen of day to one fifteen of day, because ये हमें सिंपल जाएगा, है ना, ten fifteen to one fifteen. So ये जो टाइमिंग है इसे हम कैलकुलेट करने के लिए इस क्लॉक का यूज करेंगे। सो टेन से लेकर हमें क्या कहाँ पर जाना है, इस वन पर। Okay, ten fifteen to one fifteen, that is ये करेक्ट टाइमिंग हो जाएगा, है ना। So ten then eleven twelve and one. Okay, यहाँ पर one hour, two hour and three hours हो जाएंगे टोटल। सो यहाँ पर राइट करेंगे थ्री आवर्स एंड इसके बाद क्या राइट करेंगे, टाइम फ्रॉम, अब कौन सा टाइम बचा है, ये वन फिफ्टीन तक टाइम हो चुका है। अब यहाँ पर बचा हुआ कौन सा टाइमिंग है, इस थ्री से लेकर इस एट तक, it is time from one fifteen to one forty which is equal to, अब ये क्या करेंगे हम फोर्टी से इस फिफ्टीन को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमें मिल जाएगा इनके बीच का टाइमिंग। यहाँ पर टेन से फाइव को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, यहाँ पर फाइव बचेंगे, यहाँ पर थ्री से इस वन को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, टू बचेंगे। दैट इज इनके बीच का टाइमिंग कितना है, ट्वेंटी फाइव मिनट्स। अब टोटल टाइम फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करेंगे, इन सभी टाइमिंग्स को ऐड कर देंगे। So here twelve hours plus three hours plus twenty five minutes which is equal to, here twelve plus three means कितने होते हैं, फिफ्टीन। एंड यहाँ पर ये डॉट राइट करेंगे, ये हो जाएंगे हमारे आवर्स एंड ये twenty five minutes as it is. Okay, so friends our required answer is, अब यहाँ पर क्या राइट करेंगे हम, fifteen hours and twenty five minutes ऐसे ही इसे राइट करेंगे। Okay, so friends our required answer is the journey takes for about fifteen hours and twenty five minutes. अब यहाँ पर मैंने शॉर्टली राइट किया है। ओके, हमारा पेज खत्म हो चुका है इसलिए मैंने यहाँ पर शॉर्टली राइट किया है। तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है आपको ये last question that is question number five भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। Thank you so much for watching my video. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक ज़रूर करना एंड अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। वीडियो देखने के बाद नीचे जाइए, रेड बटन में सब्सक्राइब लिखा हुआ होता है उस पर आपको टैप कर देना है एंड साइड में जो बेल नोटिफिकेशन आती है उस पर भी आपको क्लिक कर देना है। तो friends thank you so much again, see you on next lecture, have a nice day.